तो अब कुछ महाराणा प्रताप पे। जब मुगलों का हाहाकार बढ़ गया उस हल्दी की घाटी में, तब एक वीर ने जन्म लिया कुंभलगढ़ की माटी में। लाख समझाने पर अकबर के जिसको रास न आई अधीनता कभी, ना हुआ है इस धरा पर महाराणा सा लाल अभी, ना हुआ है इस धरा पर महाराणा सा लाल अभी। चढ़ चेतक पर जिसने दुश्मन को मार भगाया था, चढ़ चेतक पर जिसने दुश्मन को मार भगाया था, 81 किलो का कवच और उसका 71 किलो का भाला था, 81 किलो का कवच और उसका 72 किलो का भाला था। देखकर हजारों दुश्मनों को भी न उसकी छाती कभी दहलती थी, राणा प्रताप की तलवार भी बिजली सी चमकती थी। कुछ वर्ष पहले इस धरा पर हुआ एक वीर ऐसा था, कुछ वर्ष पहले हुआ इस धरा पर एक वीर ऐसा था, जिसको मरता देख अकबर भी फफक फफक कर रोया था, जिसको मरता देख अकबर भी फफक फफक कर रोया था। भारत माता का शीश कभी ना उसने अपने रहते झुकवाया, भारत माता का शीश कभी ना उसने अपने रहते झुकवाया, वह कुंभलगढ़ का महाराणा भारत का वीर शिरोमणि कहलाया, वह कुंभलगढ़ का महाराणा भारत का वीर शिरोमणि कहलाया। Thank you.